विदिशा जिले की पठारी में लगातार हो रही बारिस के चलते जहां पर नदी नाले उफान पर हैं वहीं पठारी बासुदा कुर्वई मार्ग पर पढ़ने वाले रेटी पूल पर लगातार दोस्ते तीन फिट पानी होने से पठारी बासुदा कुर्वई मार्ग बंध हो वहीं पठारी खुड़ई मार्ग पर पढ़ने वाली बीना नदी के पूल पर भी लगबख 6-7 फिट पानी होने से वो मार्ग भी बन हो गया और पठारी कांकल खेडी के बीच पढ़ने वाली बगरु नदी पर बना त्योधा डेम के गेट खुलने से ये रास्ता भी बन हो ग ने बगोदर डेम पठारी के साथ गेट में से तीन गेट खोले गए बारिस को देखते हुए पठारी तेसिलदा सी के तामराकर और पठारी थाना प्रभारी दीफक राठोर सहीत राजस्व अमलाव और पुलीस बल समस्त नदी नालोग पर निगरानी बनाये हुए है वीदिसा से आसे सहले के रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे देल आइकोन को दबाना बिलकुल भीना भूले